रेमदेस्वीर इंजेक्शन के बारे में चल रहा है ब्लैक भी हो रही है शॉटेज भी हो गई है पर आज तक के साइंस के किसी भी study के अंदर रेमदेस्वीर से जान बसते नहीं दिखा गया फिर यह क्यों भी कर रही यह और क्यों दी जारी है और क्यों अप्रूब हुई है चाती हैं जिसमें सबसे पहली दवाई का नाम है स्टिरोइड का इंजेक्षन ये स्टिरोइड का इंजेक्षना जिसकी स्टडी यूके में हुई थी इसको कहते हैं dzikh sa mitherson यह ना तो ब्लैक हुआ ना लोग इसके पीछे भागे क्यों नहीं भागे क्योंकि अगर इसकी MRP देखिए यह 10 रुपे हैं डेक्सा मीतिसोन के उपर UK ने स्टडी निकाली है और पूरे वर्ल्ड में यह इस्टिरोड दिया जाता है यह इंजेक्शन Remdesivir से ज़्यादा जान बचा रहा है और यह मैं on record बोल रहा हूं Remdesivir से ज़्यादा अफेक्टिव यह इंजेक्शन है पर यह सब medical guidance के अंडर ही दिया जाता है इसलिए Remdesivir के पीछे भागना छोड़िये जो available है जिससे हम अपने लोगों की जान बचा सकते हैं जो हमारे पास इंडिया में सस्ता available है आप उसके साथ जाएए तो बाकी दवाईयों का क्या हुआ बाकी दवाईयां जो hydroxy chloroquine जो ivermectine बोलके दवाईयां आई थी वो सार इसलिए उनको blood thinner का injection एक लेकसे या जो लोग घर चले जाते हैं डॉक्टर सुनको blood thinner की टैबलेट दे देते हैं यह blood thinner की टैबलेट 20 से 21 दिन तक दी जाती है और यह दवाईयां भी अंडर मेडिकल प्रिस्क्रिप्शन ही दी जाती है जो लोग की oxygen 93 से कम है वही लोगों को इतने सब दवाईयों की जरूरत है जो लोग नॉर्मल है वह लोग नॉर्मल खाना या सिंटमेटिक ट्रीक्मेंट से ही ठीक हो जा रहे हैं स्टिरोइड की जरूरत सिर्फ सेकिंड वीक में पढ़ रही है एक और चीज याद रखिए कि कोरोना की उमर सिर्फ 14 दिन ही है चीजें ब्लैक ना होने दें और जो अवेलेबल संसाद्र हैं आज हमारे पास उसको यूज करें तो हम सब ज्यादा से ज्यादा लोगों की जान बचा पढ़िए हैं मैं संजीव कुमार संचाइन होस्पिटल हाइदराबाद से बोल रहा हूं